नमस्ते दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आने वाली 14 मार्च को फ्रैंक्फर्ट में इलेक्शन हैं और इसी विशे में बादचीत के लिए आज हमारे साथ हैं फ्राई वेलर पार्टी की तरफ से मिस्टर राहूल कुमार राहूल जी, नमस्कार और आपका सुआगत है आप सब को मेरा नौशकार तो राहूल जी सबसे पहले आप हमें थोड़ा अपने बारे में बताईए बचपल में ही जर्मनी आ गया था, नाइन मंस का जब मैं था यहां पर स्कूलिंग किया, स्टडी की और यही पर काम किया और पुछले दस साल से सोशल और पॉलिटिकल एक्टिविटीज कर रहा हूँ 2021 मुझे एलेक्शन आ रहे हैं उसका मैं में कैनिडेट हूँ तो सीटी ऑफ ट्रेंक्फॉर्ट राहूल जी अब कौन कौन सी भाशाइं जानते हैं मैं जर्मन, इंग्लेश, हिंदी, पंजाबी, उर्दू और इतनी सी स्पैनिश अच्छा लग आपके बार में जानके तो रहो जी ये बताईए कि चुनाव क्या है दिखें सबसे पहले तो ये बात कहने जुरूरी है कि इतनी तादात में अपने कैनिडेट जो है इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं तो हमारे ये बहुत गरव की बात है कि पिछले एक साल के अंदर इतना कुछ हमने कर दिखाया है हमारी जंगता जानना जाते है जैसे बहुत सार इंडियन फर्स टाइम यहा हैं और पहली बारे चुनाव के बारे में जान रहे हैं तो थोड़ा उनी विस्तार से परता है और कौन-कौन लोग इसमें वोट दे सकते हैं 14 मार्च दो जारी किस में फ्रेंकफोर्ट के अंदर कॉमुनाल वाल होने जा रहा है इसका मतलब है कि तीन टाइप के एलेक्शन हो रहे हैं सबसे छोटा एलेक्शन जो है इस दे के वी दे फॉर्णर स्रेप्रेजेंटिफ एड्वाइजर कमेटी इसके अंदर हर फॉर्णर जो जर्मन पास्पोर्ट होल्टर नहीं है उस वोट कर सकते हैं उससे उपर की जो वोट होती है इसकोल्टर और्स रेप्रेजेंटिफ और्स बायराट उसके अंदर एउ के लोग और जर्मन लोग वोट कर सकते हैं जिस जैसे कि फ्रेंकफोर्ट सोला चोटे चोटे भाग में बटा हुआ है इस तरीके से अपने अपने भाग में आप एक रेप्रेजेंटिफ को वोट डाल सकते हैं जो आने वारे कल में आपकी सायता कर सकता है उससे उपर की जो वोट है इस टी परलिमेंट जिसके अंदर यू और जर्मन शिटिजन वोट डाल सकता है वो लोग City Parliament में बैठते हैं और मेयर्स के साथ बैठकर नए कानून बनाते हैं और उनको लागू करते हैं चलिए अब काम की बात पर आते हैं आपकी पार्टी का मैनिफेस्टो क्या है आपकी पार्टी के मुद्दे क्या है मतलब लोग आपको वोट क्यों करें हमारी जो पार्टी है फ्राय वेलर इस नैशनल पॉलिटिकल पार्टी और हम तीनो ही भागों में इलेक्शन में भाग ले रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि के एवी, City Representative of the area and for the City Parliament of Frankfurt तीनो ही इलेक्शन के अंदर हमारे लोग खड़े हुए हैं और उमीदभार हैं अच्छालागा जानके की चलो बहारी लोगों के लिए भी आप काम कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे जैसा की आपने का इसे बाखी पार्टी यही कह रहेंगे कि वो यह कर देंगे कोई कह रहा है क étaल्यों क mee फोर्ण्सफर्ड में को ग्री बनाएंगे तो लोग कैसे आप पर विश्वास करें आपकी पार्टी के भी वही मुझते हैं तो कैसे लोगों को आप विश्वास दिलेंगे कि आप जो बोला है वो आप करेंगे वो सिर्फ पेपर पे नहीं है देखें विश्वास तो करना पड़ेगा क्योंकि दूसरी पार्टी नों जो वादे किये हैं वो अब तक ऐसी रह गए हैं हम उन पर काम कर रहे हैं और करकर दिखाया भी है और आगे भी उन कामों को आगे ले जाने के इच्छा रखते हैं हमारी पार्टी ये चाहती है कि जितने भी हमारे करीबी लोग हैं जो फ्रेंक्फोर्ट में रहते हैं उनकी इंडिविज्वल हेल्प हो सके जो भी हमारे लोगों के मुद्दे हैं चाहे वो रहने के लिए जगे हो या वो जर्मन कोर्सेज हो और भी जो प्रोब्लम्स हमारी लोगों को यहा रहे होती है उसको हम आने वाले कल में हल करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे सबसे पहले हम चाहेंगे कि हमारे जो लोग यहाँ रहते हैं उनको कोई बहते प्रोब्लम हो जैसे कि किसी को वोनुं말 की कि रहने की problem होती है, तो उनको वो processing अच्छे तरीके से हो पाए, कहां register कराना है, किस तरीके से हम जल्दी अपनी मकान ले सकते हैं, किस तरीके से financial help हो सकती है, किस तरीके से आने वाले कल में हम अपने माबाप को बच्चों को अपने साथ यहां बुला सकते हैं, उस processing में हम help कर आना चाते हैं, तो उसरी बात यह है, कि यहां रहने के लिए सबसे जरूरी है communication, the German language, जब तक हम अपनी बात दूसरे को नहीं समझा पाएंगे, वो हमारी बात समझेगा नहीं, हमारी problem को नहीं समझेगा, तो उसके ओपर बहुत जारा जोड़ दे रखा है, कि जहां रहते ह उन जड़ों से पहचान करो, और यहां की भाषा सीखो, तो फ्री जर्मन कोर्स के हम डिमांड कर रहे हैं, ताकि हमारे लोग जर्मन सीखें, और अपने मुद्दे आने वाले कलमें हमें बताएं, और खुद भी उनको सॉल्व करने में, उनकी बहुत सारी मदद हो सकती है, किसी भी गौर्मनेंट ऑफिस में आपको जाना है, या फिर कोई पेपर वर्क करना है, तो वो हर लेंग्वेज में नहीं होता, तो उसमें हम पूरी हैल्प करेंगे आने वाले कलमें आपकी मतद करने में, चलिए, यह जान के अच्छा लागा कि आपने पहले भी लोगों के किया, इसकी बहुत बड़ी मार्केटिंग नहीं कही, यह चीज हमने करकर दिखलाई, इसको जनता खुद जाकर प्रूफ देख सकती है, कि आज फ्रेंकफोर्ट के गायड में हिंदी और पंजाबी अवेलेबल हैं, और आप हमारा साथ देंगे, तो इस चीज को हम और आगे चलिए अच्छा लगा जानगे, अब आपका लोगों के लिए क्या मेसीज है? हमको सपोर्ट करें, ताकि आने वाले कल में हम आपको निराश ना करें, बलकि आपकी मदद कर सकें. तो दोस्तों ये थे राउल कुमार, इन्होंने बहुत अच्छे से अपनी बातों को रखा, अपनी पार्टी के विशे में बताया, अब फैसला आपके आप में है, आप भी अपने आपको रजिस्टर कीजिए, मोका मिला है वोट जरूर कीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद अपने बात